स्टार प्लस के सीरियल साथ हिमाना साथिया में आगया एक नया ट्विस्ट जहां मिल गई है गहना को सूरिया की असली मा जो छिपते चिपाते बचते बचते सूरिया की मदद करती है और गहना को जब ये पता चलता है कि सुहानी मा सूरिया की असली मा नहीं है और ये बात ग के मिलन में सुहानी और सिकंदर कितना बड़ा रोडा बनते हैं देखना दिल्चास्थ होगा हम जब बापु जी मतलब मेरे ससुड जी मेरे सूर्या के डाड की हम बरसी मना रहे होते हैं तो वहां पर एक और आती है वो एक चिट रखते हैं और उसमें कुछ लिखाता है कि गहना मैं तुम्हेरी मदद करना चाहती हूँ मंदीर के उदर आ जाई है हमसे मिलने के लिए तो और मैं उनका कड़ा देख लेती हूँ तो मैं मुझे वो औरत वहां मत मिल तो नहीं पाती है मंदीर के पास पर मुझे फिर बाद में वो सूर्या उन्हें जब घर पे लेके आता है क्योंकि सूर्या का एक्सिडेंट होता है जब सूर्या उनको घर ले आते हैं तो मैं उनका कड़ा देखती हूँ और मुझे realize होता है ये तो वही और इवन सुहानी मा को realize होता है कि ये औरत उनका कोई connection है उस औरत से विच आइ डून नो तो उसका पीछा करते करते हैं मैं भागती हूं घर से और मा मेरा पीछा करती है तो हम एक location पर पहुंचते हैं मैं उनके साथ actually सुहानी मा सिर्फ guards भेजती हैं वो नहीं आती है वो guards भेजती हैं कि इन दोनों को पकड़ के लेकर रहा वो यह कहीं भाग ना पाए तो हम भागते भागते हम एक जंगल की तरफ आया एक हाई की तरफ और यह guards तो चले गए हैं क्योंकि वो नीचे गिर गई है और उन्हें लगता है वो मर गई है और मैं छुप गई हूँ तो उनको मैं कहीं मिलने रही हूँ तो उनको लगता है कि हो गया दोनों का पत्ता कट और वो लोग चले जाते हैं बट फिर मैं आती हूँ मैं उन्हें ऊपर लाती हूँ बचाती हूँ और फिर हमारे टॉकी पोईशन होती है तो तब मुझे पता चलता है कि यह तो सूर्या की असली मा है वो मुझे से शेयर करती है कि मैं सूर्या की असली मा हूँ नहीं बता पाई तो मैं केती हूं कि यह सब आपने मुझे तो कह दिया बड़ सूरिया बिलीफ नहीं कर पाएगा क्योंकि सूरिया अपनी सुहानी माँ पे ना आग बंद करके भरोसा करता है वो उनसे इतना पाग्रों जैसा प्यार करता है कि मैं उसको कितने बार समझा चुक प्यार नहीं करती तुमसे इतना लगाव नहीं है इसलिए वो सिकंदर से जादा प्यार करती है तो नाव प्रूफिट की हम कैसे सूरिया को सच्चाई बताएंगे